Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं आपको ठंड की बहुत ही अच्छी सी रेसिपी, नाश्ते की रेसिपी बताने वाली हूँ, जो बहुत जल्दी बन जाती है। आजकल हरी भरी मटर हर जगह मिलती है, तो उसी मटर को हम लेके बनाएँगे, जो हमारे यहाँ बोलचाल की भाषा में इसको बोला जाता है घुघरी या घुगनी। तो आज हम बना रहे हैं मटर की घुगनी, जिसमें मैंने कोई भी मसाला यूज़ नहीं किया है। सिंपल हल्दी, नमक और जो आजकल जितनी भी हरी चीज़ मिलती है, हरा लहसुन, हरा धनिया, हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है गैस पे और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे, मैंने डाला है एक चम्मच लगभग सरसों का तेल। आप अपने मनपसंद किसी भी कुकिंग ऑयल में इसको बना सकती हैं, लेकिन ये सरसों के तेल में इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो चलिए सबसे पहले इसमें डाल लेंगे एक चम्मच के लगभग जीरा। जीरे को अच्छे से तड़क जाने देंगे। हीट मैंने बिल्कुल मीडियम टू लो रखा है, बहुत हाई नहीं रखेंगे। और ये देखिए जीरा जहाँ अच्छे से हमारा तड़क गया, इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ चम्मच हींग, क्योंकि मटर से गैस की दिक्कत ना हो इसके लिए हम हींग डालेंगे। ये भी हल्का सा देखिए भुन गया। और अब जो इसमें चीजें जाएँगी वो है बिल्कुल सिंपल चीज। मैंने लिया है देखिए बहुत थोड़ी सी हरी लहसुन और थोड़ा सा एक इंच टुकड़ा अदरक और दो हरी मिर्च। अगर आपको तीखा ज्यादा पसंद है तो आप मिर्च ज्यादा भी कर सकती हैं या आप मिर्च कम भी कर सकती हैं। बस इतनी सी चीज हम तड़के में डालेंगे। हल्का सा इसको भून लेंगे, बहुत ज्यादा भूनना नहीं है क्योंकि ये सारी चीज हरी हरी ही जो है, बहुत ज्यादा भुननी नहीं चाहिए। आपको पसंद है तो आप भून सकती हैं। हल्का सा इसको हम भुनने देंगे, फिर हम इसमें डालेंगे अपना मटर। अब देखिए हल्का सा बिल्कुल भुन गया है, बहुत ज्यादा मैंने इसको ब्राउन नहीं किया है, बस थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी हरी मटर। मैंने पूरा एक बोल भर के मटर लिया है। आप ये मान लीजिए कि लगभग एक केजी मटर को मैंने छिल के धुल लिया है। तो ये जितने दाने आए हैं लगभग वो दाने हैं। तो अब इसको हम धीमी आंच पे अभी थोड़ा सा दो मिनट इसको पका लेंगे। ये देखिए बस दो से तीन मिनट अभी हम इसको इसी तरीके से भून लेंगे। फ्लेम हमारा मीडियम है। हल्का सा जब ये मुलायम हो जाएगा फिर हम इसमें बाकी चीजें डालेंगे, सिर्फ नमक और हल्दी। तो इसको अभी ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट इसी तरीके से हम भुनने देते हैं, सिर्फ तेल में मीडियम आंच पे। ये देखिए हल्का हल्का पानी जो है इसका निकल रहा है। अब हम इसमें सिर्फ़ डालेंगे हल्दी और नमक। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें बेसिक मसाले जो होते हैं वो डाल सकती हैं, जैसे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लेकिन बिल्कुल सिंपल मसालों से ही ये अच्छा लगता है, सिर्फ़ हल्दी, नमक और हरा मसाला जो भी हमारा है, धनिया, हरा लहसुन, हरी मिर्च। तो नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे, जितना भी आप स्वाद के हिसाब से यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा, और साथ में डालेंगे आधा चम्मच, क्योंकि ये हरा ही अच्छा लगता है, लेकिन एक स्वाद के लिए वन फोर चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे, जिससे कि इसका कलर अच्छे से आए। अब इसको मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से ये जो थोड़ा पानी छोड़ेगा, इसको हम बहुत अच्छे से सूखने देंगे और उसी पानी से हमारा ये मटर हल्का गलेगा भी। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं रहता है, क्योंकि घुघरी थोड़ी सी कड़ी अच्छी लगती है। ये सॉफ्ट वाला मटर नहीं है, दाना थोड़ा जो बड़ा हो जाता है वो वाला मटर है। तो अब हम इसको एक बार फिर से ढक्कन लगा के पका लेंगे। ये देखिए बीच बीच में थोड़ा चलाते रहेंगे। ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए पानी सूखने तक मैंने इसको पका लिया है। ये देखिए, पानी सूख चुका है। आप चाहें तो एक दो मिनट और इसको पका सकती हैं, लेकिन अब ये हमारा बन चुका है। बहुत सॉफ्ट नहीं करना है, क्योंकि देखिए ये छिलके निकलने लगे हैं, मतलब कि ये हो गया है। ये देखिए कई मटर के छिलके निकल गए हैं, तो ये हो चुका है। अब हमारा ये बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पे मैं गैस कर दूँगी बंद और ऊपर से धनिया डाल के थोड़ी देर के लिए इसको हम और ढक देंगे, तो हमारा ये भाप से थोड़ा बहुत जो है वो पक जाएगा और रेडी हो जाएगा। आप इसको चाय के संग ले सकती हैं। बहुत ही अच्छा नाश्ता है, टेस्टी, ठंड के समय का। तो मुझे उम्मीद है कि ये नाश्ता आपको जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये पसंद आता है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूँगी मैं अगले वीडियो में किसी नई रेसिपी के संग, तब तक के लिए बाय।